देश में आज से यानी कि 26 जून से एक नया दूरसंचार अधिनियम लागू हो रहा है। यह अधिनियम मौजूदा भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम अठारह वायरलेस टेलीग्राफी अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे और टेलीग्राफ वायर अवैध कब्जा अधिनियम 1950 के पुराने ढांचे की जगह अस्तित्व में आएगा। सरकार द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार इस अधिनियम की धारा एक, दो और 10 से लेकर 30, फिर 42, 44, 46, सैंतालीस और 50 से अट्ठावन, इकसठ और बासठ के प्रावधान लागू किए गए हैं। इसे फिलहाल आंशिक रूप से लागू किया गया है और यह आंशिक रूप से प्रभाव में आएगा, लेकिन इसको लागू होने के बाद क्या कुछ बदलाव होंगे ये जान लेना आपके लिए बेहद जरूरी है। तो इसके लागू होने के बाद से अनचाही कॉल और मैसेजेस पर लगाम लगेंगे। आपको बता दें कि सभी दूरसंचार कंपनियों को डू नॉट डिस्टर्ब सर्विस रजिस्टर करने का ऑप्शन देना जरूरी होगा। कोई यूजर डीएनडी सर्विस ऑन रखता है तो उसके पास अनचाहे मैसेज या कॉल नहीं आने चाहिए। नियम का उल्लंघन होता है तो नियम के अनुसार कार्रवाई होगी। नए अधिनियम में प्रमोशनल मैसेज को लेकर भी बदलाव हुए हैं। प्रमोशनल मैसेज भेजने से पहले टेलीकॉम कंपनियों को सरकार से अनुमति लेनी होगी। अब दूसरा बदलाव ये हुआ है कि sim की कॉपी करना क्राइम माना जाएगा। जी हां, फर्जी sim कार्ड पर रोक लगाने के लिए बिल में सख्त प्रावधान किए गए हैं। किसी भी तरह के sim कार्ड फ्रॉड करने पर तीन साल jail और जुर्माना लगेगा। बिल के तहत फर्जी sim कार्ड बेचने, खरीदने और प्रयोग करने पर तीन साल तक की jail और 50 लाख रुपए तक का जुर्माना भरना पड़ेगा। sim कार्ड की बिक्री करते समय बायोमेट्रिक डेटा लिया जाएगा। एक पहचान पत्र पर नौ से ज्यादा sim होने पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगेगा। दूसरी बार यही काम करने पर दो लाख रुपए तक का जुर्माना लगेगा। sim कार्ड क्लोज करने या किसी और के sim का दुरुपयोग करना दंडनीय अपराध की श्रेणी में रखा गया है। इसके तहत कॉल टैपिंग भी अपराध होगा। अगर कोई व्यक्ति बिना आपकी परमिशन के आपकी बात सुन रहा है तो यह मामला फोन टैपिंग का है। फोन टैप करने को वायर टैपिंग और लाइन बगिंग भी कहा जाता है। सरकारी अधिसूचना के अनुसार नए अधिनियम के तहत बिना इजाजत टेलीकॉम नेटवर्क का डेटा एक्सेस करना, किसी के कॉल को टैप करना या रिकॉर्ड करना अब अपराध माना जाएगा। नियम तोड़ने पर तीन साल की सजा होगी। आपात स्थिति में सरकार के पास क्या-क्या अधिकार है ये भी जान लीजिए। नए अधिनियम के अनुसार सरकार राष्ट्रीय सुरक्षा, सार्वजनिक व्यवस्था या अपराधों की रोकथाम के लिए दूरसंचार सेवाओं का नियंत्रण अपने हाथ में लेगी। आपात स्थिति में किसी भी टेलीकॉम कंपनी जो दूरसंचार नेटवर्क स्थापित करना या संचालित करना चाहे, सेवाएं प्रदान करना चाहे, उसे सरकार द्वारा अधिकृत होना होगा। राष्ट्रीय सुरक्षा के मद्देनजर टेलीकॉम कंपनियों को अपने इक्विपमेंट्स सरकार द्वारा अधिकृत सोर्स से ही लेने होंगे। अब स्पेक्ट्रम का आवंटन किस तरीके से होगा ये भी जान लीजिए। सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सेवा का स्पेक्ट्रम आवंटन अब नीलामी से नहीं बल्कि प्रशासनिक तरीके से होगा। विदेशी कंपनियों को भी स्पेक्ट्रम दिए जा सकेंगे। इसके तहत स्पेक्ट्रम आवंटित होने वाली पहली सूची में 19 सेवाओं को ग्लोबल पर्सनल सैटेलाइट कम्युनिकेशन, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय लंबी दूरी की सेवा, मोबाइल उपग्रह सेवा, वीएसएसटी, इन फ्लाइट और समुद्री कनेक्टिविटी शामिल है। नए नियमों से एलन मस्क के स्टारलिंक सैटेलाइट इंटरनेट की भारत में एंट्री का रास्ता अब साफ हो गया है।